नमस्कार, क्या आपको पता है दुनिया में सबसे महंगी चीज कौन सी है? दुनिया में अगर आपको बढ़ना है ना तो वह चीज वह आपको कमानी पड़ेगी, वह आपको अर्न करनी पड़ेगी, और वह चीज रातों रात अर्न नहीं कर सकते आप। उसके लिए सालों की मेहनत लगती है, सालों से लोगों के साथ में जुड़ना पड़ता है। और अगर वह चीज खर्च हो जाए ना तो एक सेकंड में खर्च हो जाती है। इसीलिए दुनिया की सबसे महंगी चीज कहा जाता है उसे। और पता है वो कौन सी चीज है? वह है trust, विश्वास। विश्वास आप किसी का रातों रात नहीं जीत सकते हो। लोगों में अगर विश्वास बनाना है ना आपके प्रति तो आपको सालों लग जाएंगे trust पैदा करने में। आपको ब्रांड बनाने में, पता है ब्रांड एक दिन में नहीं बनता है, ब्रांड बनने में वर्षों लगते हैं। और ब्रांड क्या है? लोगों का विश्वास होता है, trust होता है कि नहीं यार मुझे उस पर विश्वास है। आज जितने भी मार्केट में प्रोडक्ट आ रहे हैं ना, वो किस बेस पे आ रहे हैं? trust के बेस पे आ रहे हैं कि नहीं मुझे वह चीज खरीदनी है, नहीं मुझे वह चीज खरीदनी है, चाहे वह आदमी दस किलोमीटर पैदल चलेगा लेकिन वह चीज खरीद के लाएगा। किसके बल पर? trust के बल पर, विश्वास के बल पर। अगर विश्वास टूटता है ना तो एक सेकंड में आपके सालों का विश्वास टूट जाता है। विश्वास कम कमाने में तो आपको वर्षों लग जाते हैं, लेकिन खर्च करने में है ना, पता है आपको एक सेकंड लगता है, एक सेकंड। कोई भी बिजनेसमैन, कोई भी इंसान अगर सक्सेस बनता है ना तो कैसे बनता है? उसके पीछे लोगों का trust होता है, लोगों का विश्वास होता है, लोग उसके साथ में जुड़ते हैं। क्यों जुड़ते हैं? कि यार हम इसके साथ में जुड़ेंगे तो हमारा भी डेवलपमेंट होगा, हमारा भी विकास होगा। कोई भी कंपनी शेयर मार्केट में लिस्टेड होती है तो उसमें पैसे कौन लगाता है? आम पब्लिक लगाती है। क्यों लगाती है? क्योंकि उस कंपनी में उनका trust होता है कि इसके साथ जुड़ेंगे, इसके साथ हम अपना पैसा लगाएंगे तो हमारी भी ग्रोथ होगी और हम, हम भी आगे बढ़ेंगे। तो यह सब किसके बल पर होता है? यह सब trust के बल पर होता है। और अगर एक बार आपने trust खो दिया ना तो वह trust वापस पाने में आपको वर्षों लग जाते हैं। इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल बताता हूं मैगी का। मैगी की स्थापना स्विट्जरलैंड में हुई थी। जूलियस मैगी ने इसकी स्थापना की थी अठारह सौ बहत्तर में। उस वक्त मैगी की स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में नेस्ले ने मैगी को खरीद लिया था। और पता है नेस मैगी इंडिया में कब आई थी? नाइनटीन एटी फोर में मैगी इंडिया में आई थी। और जब इसने दो मिनट वाला फॉर्मूला लगाया ना तो हर एक बड़े से बड़े और छोटे से छोटे घर में मैगी लोकप्रिय हो गई और करोड़ों अरबों का बिजनेस मैगी इंडिया से करने लगी और करोड़ों अरबों का प्रॉफिट कमाने लगी। नाइनटीन एटी फोर में मैगी इंडिया में आई और दो हज़ार पंद्रह में एक न्यूज फैली मार्केट में कि मैगी में तय मात्रा से ज़्यादा लेड है। कोर्ट में केस चला और वाकई में यह फाइनल हुआ कि तय मात्रा में ज़्यादा लेड है और सरकार ने मैगी पर बैन लगा दिया। दो उन्नीस सौ चौरासी में मैगी इंडिया में आई और 2015 में यह डिस्प्यूट हुआ। 31 साल बने मैगी को trust बनाने में लोगों में, और क्या हुआ, चंद दिनों में वो 31 साल का trust मैगी ने खो दिया। रातों रात मैगी की बिक्री बंद हो गई और प्रोडक्शन हाई था वो लो आ गया, सेल्स हाई थी वो लो आ गई। और पता है आपको, जो मैगी के जो पुराना, जब मैगी वापस मार्केट में आई तो लोगों ने विश्वास नहीं किया, यहां तक कि मैगी को अपने प्लांट्स बंद करने पड़े और जो पुराना स्टॉक था जो ज्यादा लेट वाला, उस स्टॉक को सीमेंट कंपनियों को बेचना पड़ा कोयले के लिए। और मैगी रातों रात बदनाम हो गई। जो 31 साल का trust था वो चंद दिनों में खो दिया। तो यह होता है विश्वास, यह होता है trust. Trust बनाने में आपको वर्षों लग जाते हैं और जब trust खोने में आपको सेकंडों का समय नहीं लगता है। और जब trust खोते हैं ना तो आप तो जाते जाते आपकी सारी दुनिया खत्म हो जाती है। आप सुपर से जीरो बन जाते हैं, आप हीरो से विलेन बन जाते हैं, आपको पता नहीं चलता। इसलिए आपको पता है जीवन में सबसे महंगी चीज कोई है तो trust है। अगर आपको बढ़ना, आगे बढ़ना है, अगर आपको अपनी इमेज बनानी है, अगर आपको लोगों के बीच में लोकप्रिय होना है, अगर आप चाहे कि लोग मेरे पर भी विश्वास करें तो आपको trust पैदा करना होगा लोगों में, और वह trust हमेशा लोगों में बनाए रखना होगा, तभी आपकी ग्रोथ कंटिन्यूटी रेगुलर बढ़ती रहेगी। अगर एक बार आपने trust क्रिएट कर दिया ना और फिर वापस आपने लोगों में trust क्रिएट नहीं किया ना, तो भी आप कोई काम, तो भी आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। वह trust हमेशा बढ़ना चाहिए और जब trust हमेशा बढ़ता है ना तो आपकी वैल्यू हमेशा रेगुलर बढ़ती रहती है। इसीलिए जीवन में हमेशा आगे बढ़ना हो ना तो लोगों का विश्वास जरूर जीतना।